चन्पत मुरादवाद के थान ठाकरद्वारा छेतर में एक दरोगा की दवंगई के चलते एक रिक्षा चालक ने स्स्पी मुरादवाद के सामने पेश होकर अपनी पीडा सुनाते हुए गुहार लगाई है दरसर आज ठाकरद्वारा निवासी शेहनाज ने एक शिकायती पत्र स्स्पी मुरादवाद को सौपते हुए ठाकरद्वारा ठाने में तैनात दरोगा मेगराज सिंग द्वारा की गई दवंगई की शिकायत की है पीडित्य का कहना है कि 24 अगस्त को उसका पती तौफीक अपनी रिक्षा में बैटकर बजा जा रहा था इसी भी चुराहे पर खड़े दरोगा में उसके पती के साथ मार पीड की वहीं पीडित्य तौफीक ने बताया की मेरे लिए कर जा रहा है मेरे उसे के ट अवरत कोнокे ने में Bulbas ao 90 मी कीचा रहा है सब्सक्राइब सब्सक्राइब मेरी गाड़ी तो सेट से लगी है मेरी रोट पर गाड़ी नहीं है जब तो आप मुझे मार थे उन्होंने कुछ बोला नहीं है मानना चालू कर दिया हो मिझे जो है रेपड मारे है मेरे उसके बाद मारे में चलते टेम पूनी मारी मेरा नाम मुहमद रफी अलिंडिया सेख मसुदी महासावा का पिर्देश अध्यक्ष हूं और मैं बरिष्ट पुलिस अधिक्षक साब से मिलने आया था और यह हमारे ठागरदवारे का मामला है यह इरिक्षा चाला गया और हमारे जो मासुक अली मसूदी साव हैं इरिक्सा के अध्यक्ष उनके लेटर पेट पर ये अप्लीकेशन दी गई है बरिश्ट पुलिस अधिक्षा साब को और उनसे आज हम मिलें सब लोग और ये इरिक्सा चालक के इतनी बुरी तरीके से बैबार किया गया है इसके साथ इसकी आँख में और सब्जी वालों का फड़ गिरा रहा है अगर कोई गल्ती भी है तो चलान काट है वह अपनी डूटी करें ऐसा तोड़ी के मार पीट करेगा वह किसी के साथ और जैसे कि हमारे माने प्रदान मंत्री जी का नारा है सबका साथ सबका विकास तो क्या यही है उनका उद्देश स इसके साथ एक सवारी और इसके बच्चों को उतारता हुआ यह इसके साथ मार पीट करी दो सिपाई ते मेगराज सिंग ऐसाई था मैंने बरिश्ट पुलिस अदिश्चक उन्होंने कहा हम इस पर तत्काल कारवाई करेंगे और इस्पेक्टर महोदे से भी बात करिए